सरहद तुझे प्रणाम सरहद तुझे प्रणाम सरहद तुझे प्रणाम।
सरहद तुझे प्रणाम सरहद तुझे प्रणाम सरहद तुझे प्रणाम।
Adarsh Shikshan Sansthan द्वारा संचालित ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत और अभिनंदन। आज हम कक्षा चतुर्थी विषय पर्यावरण अध्याय चौदह फसलों के प्रकार भाग एक कालांश बाईस के बारे में अध्ययन करेंगे। जैसा कि पाठ का नाम है फसल। फसल मनुष्य अपने फायदे के लिए जिन पेड़ पौधों का उत्पादन एक योजना के अनुसार करता है और खाद्य आवश्यकताओं की पूर्ति करता है, वह फसल होती है। आरंभ में वह अपने अनुभव के आधार पर उगी हुई वनस्पतियों एवं पेड़ पौधों से भोजन प्राप्त करता है। लोग आर्थिक आधार पर या लाभ करने कमाने की दृष्टि में भूमि में उगने वाले सभी पौधों का वर्गीकरण विभाजित किया गया है। इसमें अनाज की फसलें, दलहन की फसलें, तिलहन की फसलें, रेशे की फसलें और औषधीय फसलें। अनाज पर अनेक प्रकार की फसलें होती है जो आर्थिक रूप से मनुष्य को मिलती है और ये मनुष्य के लिए फसलों के आधार पर उनको तीन भागों में बांटा गया है, या हम कह सकते हैं कि फसलों के तीन प्रकार होते हैं। सबसे पहला प्रकार है खरीफ की फसल, दूसरा है रबी की फसल, तीसरा है जायद की फसल। ऋतुओं के आधार पर भी फसलों को तीन भागों में बांटा गया है, रबी की फसल, खरीफ की फसल और जायद की फसल। एक रबी की फसल। रबी की फसल अक्टूबर व नवंबर में बोई जाती है और मार्च और व अप्रैल में काटी जाती है और इनकी जो प्रमुख फसलें होती है वह है गेहूँ, जौ, चना, मटर, सरसों, मसूर आदि है। दो नंबर है खरीफ की फसल। खरीफ की फसल जून व जुलाई में बुआई की जाती है और अक्टूबर और नवंबर में कटाई की जाती है और उनकी प्रमुख फसलें हैं चावल, ज्वार, बाजरा, मक्का, तिल, मूंगफली आदि हैं।
इसी प्रकार तीसरा है जायद की फसल। ये मार्च व अप्रैल में बुआई की जाती है और जून व जुलाई में इसकी कटाई की जाती है। इनकी जो प्रमुख फसलें हैं वह है तरबूज, खरबूज, ककड़ी, खीरा एवं अन्य सब्जियां आदि हैं। वर्ष के आधार पर हम फसलों को दो भागों में बांटते हैं। सबसे पहला है एक वर्षीय फसलें। इस वर्ग की फसलें बुनाई से कटाई तक एक वर्ष में इससे कम समय में अपना जीवन पूर्ण कर लेती है। इस अवधि में ये फसलें पककर पीली पड़ जाती है और इनकी कटाई उपयुक्त समय हो जाता है। एक वर्षीय फसलों के उदाहरण गेहूँ, जौ, मक्का, धान आदि हैं। इसी प्रकार दूसरी है द्विवर्षीय फसलें। इस वर्ग की फसलें अपना जीवन काल में वर्ष में दो बार या इससे कम समय भी पूरा कर लेती है। इस अवधि के अंतर्गत प्रथम वर्ष में ये फसलें वनस्पतिक वृद्धि करती है और अंतिम वर्ष में बीज बनाती है। जैसे द्विवर्षीय फसलों का उदाहरण है चुकंदर है। इसी प्रकार फसलों के लिए अनेक प्रकार के प्रबंध करना बहुत आवश्यक है। इसमें सिंचाई प्रमुख है। सिंचाई प्रबंधन हमारे देश में वर्षा असमान और अनिश्चित होने के कारण उगाई जाने वाली फसलों का संपूर्ण जल मांग की पूर्ति नहीं हो पाती है। अनेक प्रकार के विकल्प विकल्प के अनुसार कृत्रिम रूप में फसल में जल देने का कार्य अधिकतम उत्पादन के लिए आवश्यक हो जाता है। अर्थात सिंचाई बहुत आवश्यक है। अतः सिंचाई के साधनों का प्रबंधन अधिकतम उत्पादन के लिए बहुत अधिक आवश्यक है। इसी प्रकार हम संक्षेप में कह सकते हैं कि भोज्य पदार्थ वाली फसलें गेहूँ, जौ, धान, मक्का आदि हैं। दो नंबर दलहनी फसलें अरहर, मूंग, मसूर, चना, मटर आदि हैं। तीसरा है तिलहनी फसलें। तिलहनी फसलें सरसों, सूरजमुखी, कुसुम, मूंगफली, तिल, सोयाबीन आदि हैं। चौथा है चीनी वाली फसलें गन्ना, चुकंदर आदि हैं। पेय पदार्थ वाली फसलें चाय, कहवा, कॉफ़ी आदि हैं। इसी प्रकार अल्कोहल उद्योग की फसलें गन्ना, आलू, जौ आदि हैं। टेक्सटाइल फसलें सात नंबर कपास, जूट और पटसन। इसी प्रकार आठ नंबर है औषधीय फ़सलें, तुलसी, अश्वगंधा, अदरक, हल्दी, पुदीना, लहसुन और इसबगोल आदि हैं। इसी प्रकार नौ नंबर है सुगंधित फ़सलें, गुलाब, पुदीना और मेथी हैं। ठीक इसी प्रकार रबड़ की फ़सलें होती हैं, जिसको हम बोलते हैं रबड़ का पेड़। इसी प्रकार काष्ठीय फ़सलें भी होती हैं, जिसमें शीशम, साल, केल, आम, नीम आदि हैं। ठीक उसी प्रकार कागज़ एवं गत्ता वाली फ़सलें, धान और पॉपुलर आदि। इसी प्रकार सब्ज़ी वाली फ़सलें, गाजर, मूली, शलजम, मटर और टमाटर आदि हैं। इसी प्रकार स्टार्च मतलब एनर्जी प्राप्त करने वाली फ़सलें, इसमें आलू और शकरकंद आदि हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि अनेक प्रकार की फ़सलें होती हैं और और फ़सलें हमारे लिए बहुत लाभदायक हैं और हमारे लिए खाने के लिए बहुत उपयोगी हैं। इस प्रकार हमने आज फ़सलों के बारे में अध्ययन किया। खेतों में हम फ़सल उगाते हैं, इसका हम कह सकते हैं कि किसान फ़सल उगाता है। फिर फ़सल उगाने के बाद, पूरी पकने के बाद वह फ़सल को काट देता है और फिर वह थ्रेसिंग मशीन की सहायता से गेहूँ को साफ़ किया जाता है और फिर उनको ट्रैक्टर या बैलगाड़ी के साधन से अनाज मंडी लिया जाता है और अनाज मंडी में उनको गेहूँ को बेच दिया जाता है और अनाज मंडी वाले व्यक्ति जो व्यापारी होते हैं, वह दुकानदार को वापस गेहूँ दे देता है और गेहूँ जो साधारण व्यक्ति होते हैं, सभी लोग उनके पास वो गेहूँ पहुँच जाता है। इस प्रकार आज हमने फ़सलों के बारे में हमने पढ़ा और इसके प्रकार के बारे में भी अध्ययन किया। धन्यवाद।